प्रसिद्ध हिंदी मुहावरे और प्रमुख लोकोक्तियाँ। साथियों, Hindi Vyakaran का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है हिंदी मुहावरे और लोकोक्तियाँ। तो आज की इस क्लास में महत्वपूर्ण Top 50 क्वेश्चंस कंप्लीट देखेंगे। तो आज का ये क्लास आपके यूपी पुलिस कांस्टेबल और SSC GD 2024 के लिए अभी तो रामबाण है, तो इसको कंप्लीट देखना है क्योंकि Hindi Vyakaran के ये जो muhavare आपको आज कराएंगे ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ये क्लास आपको कंप्लीट देखना है, इस क्लास से 100% आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो शुरू से अंत तक आपको देख लेना है, एक भी क्वेश्चंस को स्किप किए बिना। तो चलिए फिर शुरू करेंगे। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है सुभाष राज और आप सभी देख रहे हैं Xmart study 2.0 YouTube channel. तो चलिए फिर शुरू करते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, आसमान पर चढ़ाना का अर्थ क्या होता है? यानी आसमान पर चढ़ाना इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ध्यान से देखिएगा साथियों, आसमान पर चढ़ाना इस मुहावरे का सही अर्थ आपको बताना है क्या होता है। तो देखिए करेक्ट आंसर होगा अत्यधिक प्रशंसा करना। अच्छा, आप लोग काउंट करते चलना कि आपके 50 में से कितने क्वेश्चंस करेक्ट बन रहे हैं। आप लोग भी इस वीडियो के नीचे जो है ना कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना लास्ट में कि आप इन 50 में से कितने क्वेश्चन सही कर पाए हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा अत्यधिक प्रशंसा करना, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आंख की किरकिरी होना का अर्थ क्या होता है? तो साथियों, आंख की किरकिरी होना इस मुहावरे का सही अर्थ होता है अप्रिय लगना। यानी जब कोई पसंद ना आता है तो तब हम बोलते हैं कि ये आंख की किरकिरी हो गया है। याद रखना, आंख की किरकिरी होना इसका अर्थ होता है अप्रिय लगना। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। आगे देखिए, लाल पीला होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? देखिएगा, लाल पीला होना इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है? करेक्ट आंसर होगा क्रोध करना। बोलते हैं ना क्रोध से लाल पीला हो रहा है, तो लाल पीला होना इसका अर्थ होता है बहुत अधिक क्रोध करना। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिर हथेली पर रखना इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है साथियों? तो सिर मुहावरा, देखिए सिर हथेली हथेली पर रखना इस हिंदी मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो याद रखिए मरने के लिए तैयार रहना। ठीक है, सिर हथेली पर रखना इसका अर्थ होता है कि मरने के लिए तैयार होना। आगे देखिए, अंगूठी का नग होना इसका अर्थ क्या होता है? तो भाई देखिए, अंगूठी का नग होना इस मुहावरे का सही अर्थ होता है अनुरूप जोड़ा होना। याद रखिए अनुरूप जोड़ा होना, option number D right answer होगा। आगे देखिए, काम काज में कोरा होना का अर्थ क्या होता है? तो काम काज में कोरा होना इस मुहावरे का अर्थ क्या होता है यह आपको बताना है। तो याद रखिए काम ना जानना। ठीक है, काम काज में कोरा होना इसका अर्थ होता है कि काम के बारे में पता ना होना, काम ना जानना। राइट आएगा option number D. Next question देखिएगा, जुबान पर लगाम ना होना, इसका अर्थ क्या होता है? तो जुबान पर लगाम ना होना इस muhavare का सही अर्थ क्या होता है? तो याद रखिए अनावश्यक रूप से स्पष्टवादी होना। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। याद रखिएगा अन, देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, अनावश्यक रूप से स्पष्टवादी होना, यही जुबान पर लगाम ना होना इस muhavare का सही अर्थ होता है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलेजे पर सांप लोटना muhavare का अर्थ क्या होता है? तो साथियों कलेजे पर सांप लोटना इस muhavare का सही अर्थ होता है ईर्ष्या या दुख से मन बेचैन होना। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी। याद रखिएगा ईर्ष्या या दुख से मन बेचैन होना, करेक्ट आ गया option number B. Next question है, एक ही लकड़ी से हाँकना इस muhavare का अर्थ क्या होता है? तो देखिए एक ही लकड़ी से हाँकना इस muhavare का अर्थ होता है सबके सबसे एक जैसा व्यवहार करना। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। एक ही लकड़ी से हाँकना इस muhavare का अर्थ होता है सबसे एक जैसा व्यवहार करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेली का बैल होना का अर्थ क्या होता है? तो साथियों तेली का बैल होना इस muhavare का सही अर्थ होता है बुरी तरह काम में लगे रहना, है ना, बुरी तरह काम में लगे रहना, यही अर्थ होता है तेली का बैल होना muhavare का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालूम होता है तुम्हारे यहाँ रहने का संयोग समाप्त हो गया है। ठीक है, रेखांकित वाक्यांश के लिए सही मुहावरा क्या होगा? अब यहाँ पर रेखांकित वाक्यांश आपका यही है, रहने का संयोग समाप्त। तो रहने का संयोग समाप्त होना ये किस muhavare का अर्थ है, आपको यही या पूछे बताना है, माफी चाहते हैं। तो देखिए रहने का संयोग समाप्त हो गया ये किसका अर्थ है? तो अन्न जल उठ जाना, याद रखना अन्न जल उठ जाना इसी muhavare का ये अर्थ होता है, रहने का संयोग समाप्त हो जाना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुण ने परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए बहुत परिश्रम किया। ठीक है, तो रेखांकित वाक्यांश के लिए सही मुहावरा क्या होगा? अब रेखांकित वाक्यांश है ये वाला, बहुत परिश्रम किया, तो भाई इनमें से वो कौन सा मुहावरा है जिसका अर्थ होता है बहुत परिश्रम करना? तो देखिए यहाँ आपका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एड़ी चोटी का जोर लगाना। ठीक है, एड़ी चोटी का, एड़ी होगा, एड़ी चोटी का जोर लगाना इस muhavare का अर्थ होता है बहुत परिश्रम करना। तो यहाँ आपका राइट होगा ऑप्शन नंबर सी। अभी पेपर में इसी टाइप के क्वेश्चंस ज़्यादा पूछा जाता है, आपको रेखांकित वाक्यांश के लिए ही सही मुहावरा बताना होता है। आगे देखिए, भ्रष्ट नेताओं के कारण कांग्रेस चुनाव हार गई, रेखांकित वाक्यांश के लिए सही मुहावरा। अब यहाँ पर रेखांकित वाक्यांश देखो यहाँ से है, हार गई, यानी हार जाना मुहावरा, ये हार जाना किस muhavare का अर्थ है? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा यहाँ आपका लुटिया डूब जाना, है ना, लुटिया डूब जाना इस muhavare का अर्थ होता है हार हार जाना। तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर बी, लुटिया डूब जाना।
आगे देखिए, आंख का नीर ढल जाना, आंख का नीर यानी पानी ढल जाना का अर्थ क्या होता है? तो आंख का नीर या पानी ढल जाना इस muhavare का अर्थ होता है, याद रखिएगा, निर, देखिए निर्लज्ज होना। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, निर्लज्ज होना। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट है, छक्के छुड़ाना का अर्थ क्या होता है? तो भाई देखिएगा, छक्के छुड़ाना इस muhavare का अर्थ क्या होता है? तो बुरी तरह से हरा देना यानी हराना। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी, हराना। आगे देखिए, चांदी का एनक लगाना का अर्थ क्या होता है? तो चांदी का एनक लगाना इस muhavare का अर्थ क्या होता है? तो देखिए करेक्ट होगा साथियों, किसी ना किसी प्रकार प्रतिष्ठा बनाए रखना। चांदी का एनक लगाना इसका अर्थ होता है किसी ना किसी प्रकार प्रतिष्ठा बनाए रखना। आगे देखिए, दाम लगाना का अर्थ क्या होता है भाई? दाम लगाना muhavare का सही अर्थ क्या होता है? याद रखिए मूल्य आंकना। ऑप्शन नंबर ए मूल्य आंकना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, चलिए तो अगला क्वेश्चन ये रहा, तोते की तरह आंखें फेरना का अर्थ क्या होता है? तो तोते की तरह आंखें फेरना इस muhavare का अर्थ होता है पुराने संबंधों को एकदम से भुला देना। राइट आएगा ऑप्शन नंबर ए, पुराने संबंधों को एकदम भुला देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिन को दिन और रात को रात न समझना इस muhavare का अर्थ क्या होता है? तो दिन को दिन और रात को रात न समझना इस muhavare का अर्थ होता है कोई बड़ा काम करते समय अपने सुख आराम का कुछ भी ध्यान न रखना। तो राइट होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे देखिए नेक्स्ट है, मखमली जूते मारना का अर्थ क्या होता है? तो भाई मखमली जूते मारना इस muhavare का अर्थ होता है मीठी बातों से लज्जित करना। राइट आएगा ऑप्शन नंबर ए, है ना, यानी मीठा मीठा बात करके उसको लज्जित किया करना, यही मखमली जूते मारना का अर्थ होता है। आगे देखिएगा, बरसात में मच्छर नाक में दम कर देते हैं, रेखांकित muhavare का अर्थ, यानी यहाँ पर रेखांकित यहाँ से है, देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक कर नाक में दम करना है ना, तो आपको बताना है कि नाक में दम कर देना इस muhavare का अर्थ क्या होता है। तो भाई बहुत परेशान करना, राइट आएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए, अंगूठा चूमना का अर्थ क्या होता है? देखिए अंगूठा चूमना इस muhavare का अर्थ होता है खुशामद करना, किसी को खुशामद करना। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, खुशामद करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्ल का पुतला। देखिए अक्ल का पुतला इस muhavare का अर्थ क्या होता है? तो साथियों अक्ल का पुतला इस muhavare का अर्थ होता है, याद रखिएगा, अक्ल का पुतला यानी बहुत बुद्धिमान। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गागर में सागर भरना muhavare का अर्थ क्या होता है? बहुत लोकप्रिय ये है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो गागर में सागर भरना का अर्थ होता है थोड़े शब्दों में अधिक कहना, यानी थोड़े ही शब्दों में अधिक बातें कह देना। Option number D.
आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, चादर के बाहर पैर पसारना का अर्थ क्या होता है? तो देखिए चादर के बाहर पैर पसारना इस muhavare का सही अर्थ क्या होता है? तो क्षमता से अधिक व्यय करना। Option number D correct answer हो जाएगा। यानी आपके पास जो आपकी जिस जितनी क्षमता नहीं है उससे ज़्यादा आप पैसे खर्च कर दिए हैं, ठीक है, यही है चादर के बाहर पैर पसारना का सही अर्थ। चलिए आगे देखिए, दिल पक जाना का अर्थ क्या होता है? तो भाई देखिएगा दिल पक जाना इस muhavare का अर्थ होता है अत्यंत पीड़ित होना। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखिए नौ दो ग्यारह होना का अर्थ क्या होता है? तो नौ दो ग्यारह होना इस muhavare का सही अर्थ होता है रफू चक्कर होना, रफू चक्कर होना या भाग जाना। आगे देखिए नाक पर सुपारी तोड़ना का अर्थ क्या होता है? तो साथियों नाक पर सुपारी तोड़ना इस muhavare का सही अर्थ होता है बहुत परेशान करना। ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए नेक्स्ट है पेट में दाढ़ी होना। पेट में दाढ़ी होना यानी यार आ, फेस पे दाढ़ी नहीं आया है लेकिन उसके पेट में दाढ़ी आ गया है, है ना, <laughs> यानी जितनी उम्र में दाढ़ी आता है उससे पहले उसके पेट में दाढ़ी आ चुका है। इसका मतलब यह है कि छोटी उम्र में ही बुद्धिमान होना। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर डी, छोटी उम्र में ही बुद्धिमान होना। किसी वस्तु का आवश्यकता से कम होना के लिए सही मुहावरा क्या है? तो देखिए किसी वस्तु का आवश्यकता से कम होना यह किस muhavare का अर्थ है? तो देखिए करेक्ट होगा ऊंट के मुंह में जीरा, है ना। अब ऊंट के मुंह में जीरा डाल दोगे तो ऊंट को कुछ भी कुछ भी थोड़ी पता चलेगा, है ना, बताओ उसका थोड़ा सा भी पेट भरेगा नहीं ना। तो आवश्यकता से कम होना ये ऊंट के मुंह में जीरा, ऑप्शन नंबर भी करेक्ट होगा। आगे देखिए पुलिस के, देखिए पुलिस के द्वारा की गई नाकेबंदी की वजह से डाकुओं की इनमें से रिक्त स्थान जो है, रिक्त स्थान के, के लिए उपयुक्त मुहावरा क्या होगा? अब देखिए पुलिस के द्वारा की गई नाकेबंदी की वजह से डाकुओं की क्या हो गया भाई, नानी मर गई, ऐसी तैसी हो रही है, जान के लाले पड़ गए, तरकीब काम नहीं कर रही, तो क्या होगा, ऐसी तैसी हो रही है। अब देखिए पुलिस के नाकेबंदी की वजह से डाकुओं की ऐसी तैसी हो रही है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। आधा तीतर बाधा बटेर का अर्थ क्या होता है? तो साथियों आधा तीतर बा आ, देखिए आधा तीतर आधा बटेर, इसका अर्थ क्या होता है? तो बेमेल तथा बेढंगा होना। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर डी। घाट घाट का पानी पीना, इस muhavare का अर्थ क्या होता है? तो साथियों घाट घाट का पानी पीना, इसका अर्थ होता है बहुत अनुभवी होना। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, बहुत अनुभवी होना। आगे देखिए टिप्पस लगाना का अर्थ क्या होता है? तो टिप्पस लगाना इस muhavare का सही अर्थ होता है सिफारिश करना। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी, सिफारिश करना।
अगला क्वेश्चन है, मधु जहर का घूंट पीकर रह गई, रेखांकित muhavare का अर्थ यानी जहर का घूंट पीना, ये जो है ना साथियों इसका अर्थ क्या होता है ये आपको बताना है। जहर का घूंट पीना muhavare का अर्थ आपको बताना है, तो क्या होता है? क्रोध को नियंत्रित करना, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखिए, बीरू और जय में चोली दामन का साथ है, रेखांकित muhavare का अर्थ क्या होगा? तो यहाँ चोली दामन का साथ इस muhavare का अर्थ क्या होता है? तो चोली दामन का साथ होना इस muhavare का अर्थ होता है एक दूसरे पर निर्भर होना, यानी एक दूसरे पर निर्भरता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राहुल ने तो आग में घी डालने का निश्चय किया, रेखांकित muhavare का अर्थ यानी आग में घी डालना muhavare का अर्थ क्या होता है ये बताना है। तो भाई आग में घी डालना muhavare का अर्थ होता है उत्तेजित करना, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। आगे देखिए नेक्स्ट है, इस वर्ष मेरा बैल भी मर गया और चोरी भी हो गई, इसी को कहते हैं, क्या कहते हैं भाई? इस वर्ष इस वर्ष मेरा बैल भी मर गया और चोरी भी हो गई, इसी को क्या कहते हैं? रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त मुहावरा क्या होगा? तो इसी को कहते हैं साथियों कंगाली में आटा गीला होना। राइट आएगा ऑप्शन नंबर बी, है ना, कंगाली में आटा गीला होना, इसी का अर्थ होता है इस वर्ष मेरा बैल भी मर गया और चोरी भी हो गई। चलिए आगे देखिए, पुत्र की हरकतों से तंग आकर पिता ने उसे क्या कर दिया? रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त मुहावरा का चयन करिए। तो पुत्र की हरकतों से तंग आकर पिता ने उसे क्या किया? तिला, देखिए तिलांजलि दे दी, है ना, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, तिलांजलि दे दी। आगे देखिए, दुखी सुदामा को द्वारका में आया देख श्री कृष्ण ने उन्हें क्या किया? रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त मुहावरा चुनिए। तो दुखी सुदामा को द्वारका में आया देख श्री कृष्ण ने उन्हें सिर आंखों पे बैठाया, क्या होगा? सिर आंखों पर बिठाया, तो राइट आएगा ऑप्शन नंबर डी। साथियों इस क्लास को अपने पांच दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। देखिए जब आप किसी को शेयर करते हैं तो उसकी कहीं ना कहीं आप मदद करते हैं, और जो दूसरों की मदद करता है उसके साथ भी हमेशा अच्छा ही होता है। तो कम से कम अपने पांच दोस्तों के साथ इस क्लास को जरूर शेयर करना, और प्लीज़ आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना। आप में से कोई भी साथी नए हैं, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन करके ऑल पर क्लिक कर लेना। देखिए अंधे की लकड़ी, इसका अर्थ क्या होता है? तो भाई अंधे की लकड़ी का अर्थ होता है एकमात्र सहारा, ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए नेक्स्ट है, अंडे का शाहजादा, इसका अर्थ क्या होता है? तो अंडे का शाहजादा इस muhavare का अर्थ होता है अनुभवहीन व्यक्ति, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। आगे देखिए नेक्स्ट है, अक्ल का दुश्मन का अर्थ क्या होता है? तो अक्ल का दुश्मन होना इस muhavare का अर्थ क्या होता है? महामूर्ख होना, ऑप्शन नंबर डी महामूर्ख करेक्ट आंसर होगा।
देखिए आंखें बिछाना का अर्थ क्या होता है? आंखें बिछाना इस muhavare का अर्थ होता है प्रतीक्षा करना। राइट आएगा ऑप्शन नंबर सी। आगे देखिए कांटा बोना, कांटा बोना इस muhavare का अर्थ क्या होता है? तो याद रखिए हानि पहुंचाना, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कलम तोड़ना का अर्थ क्या होता है? तो भाई कलम तोड़ना इस muhavare का अर्थ होता है बहुत सुंदर लिखना, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। आगे देखिए नेक्स्ट है कोड़ी को ना पूछना का अर्थ क्या होता है? बोलते हैं ना यार वो तो तुमको कोड़ी का भी नहीं पूछ रहा है, तो कोड़ी को ना पूछना इसका अर्थ क्या होता है? निकम्मा समझना, यानी वो आपको कोड़ी का नहीं समझ रहा है, यानी वो आपको जो है ना निकम्मा समझ रहा है। ऑप्शन नंबर सी निकम्मा समझना। आगे देखिए घुटने टेक देना, इस muhavare का अर्थ क्या होता है? तो भाई घुटने टेक देना का अर्थ होता है हार मान लेना, ऑप्शन नंबर सी हार मानना। आगे देखिए नेक्स्ट है घर बसाना का अर्थ क्या होता है? तो घर बसाना का सही अर्थ क्या होता है? तो विवाह करना। आप बताइए आप लोग कौन-कौन अपना घर बसाना चाहते हैं, और घर बसाना चाहते हैं तो जल्दी से सरकारी नौकरी बस लीजिए, उसके बाद घर बसाइए, है ना। तो घर बसाना का अर्थ होता है विवाह करना। आगे देखिए नेक्स्ट है चुल्लू भर पानी में डूबना, इसका अर्थ क्या होता है? ठीक है, तो देखिएगा ये इसके बाद एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अभी देखिए चुल्लू भर पानी में डूबना, इसका अर्थ होता है बहुत अधिक, चुल्लू भर पानी में डूबना, इसका अर्थ क्या होता है? तो याद रखिएगा बहुत अधिक लज्जित होना, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। आगे देखिए इसका आंसर आपको बताना है चेहरे की हवाइयाँ उड़ना, इस muhavare का अर्थ क्या होता है? तेजी से चलना, घबरा जाना, जवाब ना देना या क्रोधित होना। चारों में से कोई एक आंसर होगा चेहरे की हवाई उड़ना का। आप लोग सभी इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे। साथ ही आप बताना 50 में से आप कितने क्वेश्चंस हैं जो कि सही कर पाए हैं, ये भी कमेंट बॉक्स में बताना। क्लास अगर पसंद आया है वाकई में आपको तो क्लास को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। साथियों आप में से कोई भी नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लेना। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।